नमस्कार, खबर समझ जगत में आपका स्वागत हैं, मैं हूँ आपके साथ जितेंदर जेन, आईए नजर डालते हैं आज की कुछ मुक्खे खबरों पर संगोष्टी कारिक्र में शामिल हुए, जेपी नड़ा के ससो स्वर्गेश भाष्यंदर बेनरजी 1951 से भारती जनसंग के सदसी रहे हैं, जिनकी प्रतीमा सिविल लाइन लोहिया पुल के पास लगाई गई है, स्वर्गी स्वाष्यंदर बेनरजी की मुर्ती का नावरन करने के दोरान, श्रिवराज सिंग चुहान ने कहा कि दिवंगत नेता सुभाष्यंदर बेनरजी का अभूत पूर्व योगदान राय जिसे की कभी नहीं भुराया जा सकता है, उनकी तपस्या के कारण ही जनसंग और यहापार्टी स्थापेत हुई है, जो की आज पूरे विश जनसंग की स्थापना में सुभाष्यंदर बेनरजी का हाथ उसका चुनाच इने दीपक हुआ करता है, और इस कार्टम की का जो शुवारम हो रहा है, वो भी सुभाष्यंदर के सामने दीप्रजिलन के माज़न से हो रहा है क्चिर सकते हैं, चाहिए, जैसे प्रजिलन काल बाद जाट, जो भी सुभाष्यंदर के माज़निया काल बीदर ने दीपक है वो रहा है, शुवारम के माज़निया, ज़न सुभाष्यंदर के ग।। प्रचान करें सार सभी लोगे दिखत का लगी हुई है अधर निए सुबत्रा जी पहिये थोग पीछे रहा किरसी जी स्री बिसुन ज़ा स्रमा जी स्रीपन जब आई अम सभी इसके नुड़ा आई बाटा कि दो बाटा कि दो दो स्वर्गी श्वाज जी बच्पन से ही संग्ह के समर्पित फ्रेम सेवक्ते राश्ट प्रेम और देजबक्ती की भावना उन्हें पूट-पूट कर भरी थी संग्ह के संसकारों से युक्ष्यू कर दस साल उन्होंने प्रिचारक के नाते काम किया और बाद में दीनद्याल पंडित दीनद्याल जी उपाध्याय के मार्ग दर्सन में महा कौसल में भारती जनसंग की स्थाप्णा की भारती जनसंग के संग्ठन का महा कौसल में विस्तार करने में उनका अतुलनी योगदान है वो प्रांद के सैसचिव महा सचिव रहे और जबलपुर सहर भी संसकार धानी के वो लगातार दस साल अध्यक्ष रहे 1967 महनों ने चुनाव लला लोक सभा का और कांग्रेस को उस समय कड़ी टक कर दी थी और उनी की प्रेरना से स्रिदे भावी जी और पूरा परिवार संग के संसकारों से युक्त होकर राश्ट प्रेम की भावना से देश की सेवा में और जनता की सेवा में लगातार लगा रहा साइद ये एक मातर परिवार होगा जिसके छे सदस से एक साथ आपात काल के दोरान जैल में रहे स्वाहाज जी बिभाज जी पुरा परिवार ही जैल में छे लोग जैल में उनके जीवन में संग ही संग था उनकी तपस्या के कारण भारती जनसंग फिर भारती जनता पार्टी यहां इस्थापित हुई और फिर स्रिद्य भावी जी ने भी लोक सभा विधान सभा में प्रतेत्व किया और मंत्री भी रही आज उनकी प्रतिमा का अनावरन करके हम अपने आपको धन्य मान रहे हैं परिवार आज भी उसी भाव से देश की और जनता की सेवा में लगा हुआ है हमारा भी स्वभाग है कि आज उनके चर्णों में सुध्धा सुमन अर्पित करने का अफसर मिला कोई भी बिचार के प्रस्थापित होता है तो उन बिचारों को समाज में इस्थापित करने में बिप्तियों का बड़ा युगदान होता है और विचार बिनादिप्ती के परिस्रम और त्याग और बलिदान के द्वारा ही समाज में उन विचारों की जो प्रतिस्थापना होती है उसमें मैं ऐसा मानता हूँ कि राष्टी संस्रिवक संग से प्रेरित राजनेतिक बिचार की द्रश्टी से उस अंतोदय और एकात मानव दर्शन के बिचार को प्रतपादिर करने में महाकवसल छित्र में जिनके श्रम परिस्रम और उनके त्याग के कारण से अगर रिस्तापना हुए तो उसमें सरदे अधास दनर्जी जी का सबसे बड़ा योगदान इस चेत्र के अंदर है जवलपोर से खबर समय जोगत के लिए पंकत जोयन की रपोड़ लेटेस्ट में सबस्क्राइब टूर चैनल प्रस्टी बेल आइकोन